किसी भी यूजर के लिए बिल्कुल भी आसान नहीं होता है कि वो जिस भी स्टॉक में पैसे इन्वेस्ट करना चाहता है, लेकिन जिस भी प्राइस पर, सो उसको आसानी से वो प्राइस मिलता नहीं है। बेसिकली वो रोज ओपन करके देखता है कि फिलहाल इस स्टॉक का प्राइस क्या चल रहा है जिनको वो खरीदना चाहते हैं, लेकिन उनका वो प्राइस उनको दिखता नहीं है और वो बाई नहीं करते हैं। इसी प्रकार से पहले से उन्होंने उस स्टॉक को खरीद रखा है और वो उनके डीमेट अकाउंट में है, लेकिन वो बेचना चाहते हैं अपने मन के प्राइस पे, लेकिन वो डेली देखते हैं कि क्या आज ये प्राइस आया या नहीं आया। सो आज के इस वीडियो के माध्यम से एक फीचर के बारे में बात करेंगे जिसको बोला जाता है set price alert. Set price alert क्या है, कैसे काम करता है, कैसे आपकी हेल्प करता है जब भी आप स्टॉक्स को बाई करते हैं और अगर आपके पास पहले से है तो अगर आप बेचना चाहते हैं तो उस कंडीशन में आपकी कैसे हेल्प करेगा। इसके अलावा अगर आप Dhan App यूज करते हैं और, और अधिक सीखना चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। इसके अलावा Dhan web, Dhan options trader app, Dhan options trader web, इसके अलावा tv.dhan.co portal and TradingView. So आपको इन सभी प्लेलिस्ट के लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अब वापस से आते हैं हमारे वीडियो के टॉपिक पे। सो बेसिकली जो Set Price Alert होता है या प्राइस अलर्ट होता है वो आपकी हेल्प करता है स्टॉक्स को बाई करने में और अगर आपके पास पहले से है तो सेल करने में। कैसे हेल्प करता है वो समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि मुझे रिलायंस कंपनी के स्टॉक को खरीदना है, लेकिन फिलहाल जो प्राइस चल रहा है वो पच्चीस सौ इकतालीस रुपए पिचहत्तर पैसे के समथिंग चल रहा है, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि नहीं यार, मुझे ना रफली बाईस सौ या साढ़े बाईस सौ रुपए के समथिंग खरीदना है। सो जब ये प्राइस आए ना तो मुझे ऑटोमेटिक पता लग जाए। जैसे हमें मैसेज आता है ना व्हाट्सएप का अपने फ्रेंड्स का या जो भी हमें मैसेज करता है कि हाँ किसी ना किसी का मैसेज आया है, तो वैसे ही हमको एक मैसेज आ जाएगा हमारे ऐप पर। इसी प्रकार से अगर आपके पास पहले से है तो आप उसको बेच सकते हैं, आप अपना प्राइस सेट कर देंगे बेचने वाला कि भाई ये प्राइस आ जाए ना तो मुझे बताना, मुझे ये स्टॉक को बेचना है। सो अब समझते हैं कि आपको सेटअप कैसे करना है धन के डीमेट अकाउंट पर जिस भी स्टॉक में आप प्राइस अलर्ट को सेट करना चाहते हैं। सबसे पहला स्टेप है आपको धन की वेबसाइट पर आना होगा। मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा। जैसे आप धन की वेबसाइट पर आएंगे फर्स्ट लुक कुछ ऐसा आपको देखने के लिए मिल जाता है। ऊपर आपको काफी ऑप्शन मिलेंगे, लास्ट में लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा, आप लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में एक नए पेज पर आपको भेज दिया जाएगा जिसका फर्स्ट लुक कुछ ऐसा आपको दिखाई देगा। नीचे लिखा होगा लॉगिन टू, लॉगिन टू में Dhan Web आपका सेलेक्ट होना चाहिए। उसके बाद में आपके पास दो ऑप्शन होते हैं Dhan Web पर आपके अकाउंट को लॉगिन करने की। पहला ऑप्शन होता है आप इस क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं Dhan App के माध्यम से। दूसरा ऑप्शन आपको मिलेगा जहां पे लिखा होगा हाइड क्यूआर एंड नीचे आपको क्यूआर कोड दिखाई देगा, आप इस क्यूआर कोड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पर धन के साथ में जो भी आपका मोबाइल नंबर लिंक है वो मोबाइल नंबर यहाँ प्रोवाइड करवाना है एंड प्रोसीड पे क्लिक करना होगा। उसके बाद में धन की डीमेट अकाउंट का जो भी पासवर्ड है वो पासवर्ड आप प्रोवाइड करवाएंगे एंड प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में धन के डीमेट अकाउंट के साथ जो भी आपका रजिस्टर्ड ईमेल आईडी होगा एंड मोबाइल नंबर होगा उस पर आपको ओटीपी भेजा जाएगा। जो भी ओटीपी आपको रिसीव होता है वो ओटीपी आप यहाँ प्रोवाइड करवाएंगे एंड प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आपका ओटीपी वेरीफाई हो जाएगा वैसे ही आपका अकाउंट लॉगिन हो जाएगा एंड फर्स्ट लुक कुछ ऐसा आपको दिखाई देगा।
आपको लेफ्ट साइड यहाँ पर आपने जितनी भी वॉच लिस्ट बना रखी होंगी उस वॉच लिस्ट में आपने जितने भी स्टॉक्स या जो कुछ भी ऐड कर रखा होगा वो आपको यहाँ पर दिखाई देता है। सबसे पहले अगर आपने वॉच लिस्ट में स्टॉक्स को ऐड नहीं कर रखा है जिनको आप बाई करना चाहते हैं, जिन पे आप बेसिकली अपना प्राइस अलर्ट सेट करना चाहते हैं, सो इस स्टॉक को आपको सर्च करना होगा। यहाँ पर लिखा है search for companies to invest और ट्रेड, सो आप उस कंपनी को यहाँ पर सर्च कर लेंगे। सो फॉर एग्जाम्पल मुझे जो टाटा पावर है सिंपली उस पर प्राइस अलर्ट सेट करना है, मैं बाई करना चाहता हूँ उस कंडीशन में, या फिर मेरे पास है पहले से मैं बेचना चाहता हूँ उस कंडीशन में। सो मैंने यहाँ पर सर्च किया, मेरे सामने यहाँ पर सर्च रिजल्ट आ चुके हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपको कंपनी का नाम मेक श्योर करना है, उसके बाद में उसके सामने एनएसई या बीएसई लिखा हो कुछ फर्क नहीं पड़ता, लेकिन लास्ट में ईक्यू लिखा हो। ईक्यू का मतलब होता है इक्विटी, इक्विटी का मतलब होता है स्टॉक्स, क्योंकि हम यहाँ पर ऑप्शंस में जो प्राइस अलर्ट है सिंपली वो सेट नहीं कर रहे हैं, स्टॉक्स में कर रहे हैं। सो एनएसई बीएसई दोनों में से आप किसी का भी चयन कर सकते हैं। मैं एनएसई का चयन करूंगा। जैसे ही आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे फर्स्ट पेज आपको कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। आपको नीचे यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलते हैं, लास्ट में आपको ऑप्शन मिलेगा सेट अलर्ट, जस्ट आप इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद में कुछ इस प्रकार का पेज यहाँ पर निकल के आएगा। जो भी लाइव रेट चल रहा होगा टाटा पावर का, उसका मुझे लाइव रेट यहाँ दिखाई देता है। जितना भी आज जब मार्केट ओपन हुआ था और फिलहाल जब मैं इसको देख रहा हूँ सो रफली इतना रुपए बढ़ चुका है, परसेंटेज में मुझे दिखाई दे रहा है कि इतना बढ़ चुका है। नीचे आपको ऑप्शन मिलता है Set Price Alert का, यहाँ पर आप प्राइस के माध्यम से सेट कर सकते हैं एंड परसेंटेज के माध्यम से भी सेट कर सकते हैं। दोनों को थोड़ा डिटेल में समझते हैं। सो बेसिकली यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है आपका टारगेट प्राइस का, यानी कि आप ये बताएं कि आप किस प्राइस पे बेचना चाहते हैं, आपका एक्चुअल में प्राइस क्या है टारगेट, वो आपको यहाँ पर टाइप करना है। जैसे मान लीजिए कि मैं यहाँ पर अपना प्राइस लिख लेता हूँ कि भाई दो सौ पैंतीस रुपए पे आए ना तो मुझे बताना, ठीक है, मुझे क्योंकि बेचने अपने पास स्टॉक्स है इसलिए। उसके बाद में नीचे मुझे ऑप्शन मिलेगा Set Price Alert का, जस्ट मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा। जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा मेरा अलर्ट सेट हो जाएगा। ये है पहला ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन है चेंजेस, यानी कि परसेंटेज में आप यहाँ पर बता सकते हैं कि भाई कितना परसेंट बढ़ जाए ना तब मुझे बताना। जैसे कि मैं यहाँ पर बता देता हूँ कि भाई बीस परसेंट बढ़ जाए ना तब मुझे बताना। तो बीस परसेंट का मतलब हो गया कि दो सौ चौसठ रुपए एंड पिचासी पैसे के समथिंग जो स्टॉक है उसका प्राइस बढ़ जाए ना तब मुझे बताना। सेट अलर्ट पे मैं क्लिक करूंगा, मेरा जो अलर्ट होगा ना वो सेट हो जाएगा। पहले मैं सेल करना चाहता था इसलिए मैंने अधिक प्राइस लिखा था। अब फॉर एग्जाम्पल मैं बाई करना चाहता हूँ, सो फॉर एग्जाम्पल मैं डाल देता हूँ कि तेईस सौ पचास रुपए के समथिंग जब प्राइस जाए ना तब मुझे बताना। उसके बाद मैं यहाँ पर मैं Set Price Alert पे क्लिक करूंगा, मेरा ये जो अलर्ट होगा ये भी सेट हो जाएगा। उसके बाद मैं परसेंटेज चेंजेस वाले ऑप्शन पे क्लिक करूंगा एंड फॉर एग्जाम्पल मैं चाहता हूँ कि दस परसेंट गिर जाए ना तब मुझे बताना। सो मैं यहाँ पर माइनस पे क्लिक करके यहाँ पर दस टाइप कर लूंगा। जैसे मैं यहाँ पर दस टाइप कर लूंगा या फिर माइनस पे क्लिक करके कम कर लूंगा तो यहाँ पर मुझे प्राइस दिखाई देगा कि भाई आपका ना बाईस सौ छियासी रुपए के समथिंग प्राइस बनता है अगर दस परसेंट गिरेगा तो। सो मुझे लगता है कि हाँ मुझे तो अप्रोक्स यही खरीदना है। सो अगेन मुझे यहाँ पर Set Price Alert पे क्लिक करना है, that's it. मेरा जो अलर्ट होगा वो सेट हो जाएगा। कुछ इसी प्रकार से आप अपने जो प्राइस अलर्ट्स है उनको जिस भी स्टॉक में सेटअप करना चाहते हैं आसानी से कर सकते हैं। अब आपने सेटअप कर लिया, फॉर एग्जाम्पल आप कुछ भी परिवर्तन करना चाहते हैं उन अलर्ट्स में आपका मन बदल गया है, तो आप अपने फोटो के ऊपर क्लिक करेंगे, प्राइस अलर्ट्स का आपको ऑप्शन मिलेगा, बेसिकली आप यहाँ क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपने जितने भी प्राइस अलर्ट सेट किए होंगे उनकी डिटेल आपको दिखाई देंगी, जो कि फिलहाल एक्टिव होंगे वो आपको यहाँ दिखाई देंगे, एंड जो कंप्लीट हो चुके होंगे यानी कि अचीव हो चुका होगा वो प्राइस, तो वो आपको यहाँ देखने के लिए मिलेगा। सो आप यहाँ से प्राइस आपने जो डाला है वो भी परिवर्तन कर सकते हैं, डिलीट भी कर सकते हैं। आप जिसमें भी परिवर्तन करना चाहते हैं पेंसिल के बटन पे क्लिक करेंगे, एडिट का ऑप्शन आ जाएगा एंड आप फिलहाल जो भी परिवर्तन करना चाहते हैं ना वो कर सकते हैं। पहले मैंने लिखा था दो सौ पैंतीस रुपए, मान लीजिए कि मैं यहाँ पे लिख देता हूँ दो सौ तीस रुपए एंड यहाँ पर एडिट अलर्ट प्राइस पे मैं क्लिक कर दूंगा। जैसे ही क्लिक करूंगा मेरा जो लेटेस्ट प्राइस होगा ना, मैंने जो फिलहाल डाला है वो यहाँ पर एंटर हो जाएगा। अगर मैं डिलीट करना चाहता हूँ तो यहाँ डिलीट के बटन पे क्लिक करूंगा, उसके बाद में जो मेरा प्राइस अलर्ट होगा ना वो डिलीट हो जाएगा। इसी प्रकार से आप सभी को डिलीट कर सकते हैं, बहुत आसान है, डिफिकल्ट बिल्कुल भी नहीं है।